पहले मैं कारपेंटर का काम करता था, उसके बाद वहाँ से मेरे एक बार मुझे Manish Kashyap जी से मुलाकात हुआ अ, जी बीकेसी में।
कहाँ मुंबई में?
और Manish Kashyap जी से कुछ मैंने अपनी बातें कही तो Manish Kashyap जी का एक प्रेरणा दिए मुझे कि देखिए विजय जी, Manish Kashyap सब बन सकता है, आप भी बन सकते हैं, लेकिन जो हमारे में अंदर है हुनर है उस चीज़ को आप भी कर सकते हैं, उसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। तो वहीं से मेरे अंदर एक जज्बा हुआ और मैं सोचा कि क्यों नहीं मैं भी एक न्यूज़ चैनल चालू करूँ और लोगों का जो गरीब गांव-गांव में लोग कैसे परेशान रहते हैं उस चीज़ को मैं दिखाने की कोशिश करूँ।
नमस्कार दोस्तों, राजभर एक्सप्रेस और सच तक यूपी सच तक में आपका हार्दिक स्वागत है। इस समय कोपागंज मऊ में है और हमारे साथ एक होनहार युवा पत्रकार हैं विजय कुमार राजभर जी, जो काफ़ी इनका जो यूपी सच तक चैनल है काफ़ी ग्रो कर रहा है, कम समय में लोगों लोगों की तरफ ध्यान खींच रहा है। तो हम चाहेंगे जो हमारे दर्शक हैं यूपी सच तक को भी सब्सक्राइब करें कि कंटेंट बहुत अच्छा आता है इनका और जो सब्जेक्ट रहता है काफ़ी अच्छा रहता है। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
सर
एक, एक युवा हैं आप, पहले तो आपका परिचय।
सर बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने आज मेरा इंटरव्यू लेने के लिए आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और राजभर एक्सप्रेस को जितने लोग देख रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं चाहूँगा कि राजभर एक्सप्रेस को आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। और मैं अपना परिचय के बारे में बता दूँ तो मेरा नाम Vijay Kumar Rajbhar है और मेरा न्यूज़ चैनल है यूपी सच तक न्यूज़ न्यूज़ और मैं उस पर काम करता हूँ। और मेरे चैनल के माध्यम से ज़्यादा करके गरीबों का चीज़ दिखाना ही मेरा उद्देश्य है। और
लेकिन उसमें ज़्यादातर गरीबों का नाम ले तो गरीबों को मसीहा कहे जाने ओम प्रकाश जी का भी वीडियो ज़्यादा चलाते हैं आप।
सर omprakash जी का वीडियो हम चलाते हैं, ऐसा नहीं है, omprakash जी का वीडियो भी रहता है। और इस समय तो आप देख रहे हैं चुनावी माहौल चल रहा है, हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं उठा करके राजीव राय जी हैं, बालकृष्ण चौहान जी हैं, निर्दल प्रत्याशी पवन चौहान जी हैं और omprakash rajbhar जी का भी वीडियो चलता है। और उसमें कहें तो omprakash rajbhar जी का वीडियो ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। और लोगों का भी कहना है और बड़े-बड़े चैनलों का कहना है कि जब टीआरपी डाउन होने लगता है तो omprakash rajbhar जी को ज़्यादा करके लोग ये करते एक्टिव होते हैं। ओम प्रकाश
तो मतलब आप भी अपना टीआरपी बढ़ाने के लिए खास करके ज़्यादा करके आप ओम प्रकाश को दिखाते हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है। एक्चुअली हमारे साथ जितने नेता लोग हैं तो omprakash rajbhar जी के जो नेता हैं वो ज़्यादा करके हमें फॉलो करते हैं और जैसे ही मुझे बुलाते हैं और हम वहाँ पे जाते हैं तो लोगों का लेना पड़ता है।
और मौका मौका आप नहीं छोड़ते।
मौका तो सर, मौका कोई नहीं छोड़ना चाहता है, मौका पे छक्का तो सब मारने का ही इंतज़ार करते हैं।
अच्छा, आप काफ़ी युवा हैं, ये लाइन में आने का कैसा सोचा आपने?
जी।
सर मैं आपसे बता दूं कि अ, मैं अ, एक गरीब घर से बिलोंग करता करता हूं और मेरे दो भाई हैं जो मुंबई में रहते थे और मैं भी मुंबई में रहता था। पहले मैं कारपेंटर का काम करता था, उसके बाद वहाँ से मेरे एक बार मुझे Manish Kashyap जी से मुलाकात हुआ अ, जी बीकेसी में, और Manish Kashyap जी से कुछ मैंने अपनी बातें कही तो Manish Kashyap जी का एक प्रेरणा दिए मुझे कि देखिए विजय जी, Manish Kashyap सब बन सकता है, आप भी बन सकते हैं, लेकिन जो हमारे में अंदर है हुनर है उस चीज़ को आप भी कर सकते हैं, उसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा।
कहाँ मुंबई में?
तो वहीं से मेरे अंदर एक जज्बा हुआ और मैं सोचा कि क्यों नहीं मैं भी एक न्यूज़ चैनल चालू करूं और लोगों का जो गरीब गांव-गांव में लोग कैसे परेशान रहते हैं उस चीज़ को मैं दिखाने की कोशिश करूं। और वहीं से मैंने शुरुआत किया और आज मैं इस समय यूपी में रह करके और पूरे हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं गांव के लोगों का जो चीज़ नली नाली खड़ंजा क्या क्या चीज़ से लोग परेशान रहते हैं, हर चीज़ को मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ।
चलिए, हम तो एक Manish Kashyap को देख के आपने एक प्रेरणा ली कि हमें भी इस लाइन में आना चाहिए, अपना जो हुनर है आगे तक पहुंचाना है।
आना चाहिए जी। और उसके बाद हमारे साथ में जो मेरा पूरा परिवार और मेरे भाई लोगों का ख़ास करके बहुत ही सपोर्ट रहता है हमेशा, और मुझे सपोर्ट करते हैं कि इसीलिए मैं आज उन लोगों का आशीर्वाद, माता पिता का आशीर्वाद, बड़े भाइयों का आशीर्वाद से आज मैं आगे बढ़ रहा हूँ और लोग मुझे प्यार दुलार दे रहे हैं।
जैसा कि परिवार, परिवार कोई भी का, काम करना है तो परिवार का सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब जब परिवार का सपोर्ट होता है तो उसे आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता है। और काफ़ी हमने भी इनके घर वालों से मिले, काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं। अक्सर बहुत कम देखा जाता है कि कोई अच्छा काम करता है तो उसको घर वाले को नॉलेज ही नहीं रहता क्या कर रहा है क्या नहीं, उसको कैसे सपोर्ट किया। लेकिन जब से ये इस लाइन में आए कारपेंट्री छोड़ के, इनके घर वालों का बहुत सपोर्ट है। भाई, दो भाई इनके मुंबई में रह के उनको सपोर्ट करते हैं। जब से मैं आया हूँ तब से कम से कम चार पांच बार फ़ोन आ चुका है इनके भाइयों का कि ये कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, कैसे करोगे आगे। तो एक परिवार का जो प्यार है इन्हें वो आगे बढ़ा रहा है।
जी जी।
अब आगे और क्या विज़न है आपका?
आगे विजन यही है कि हम अपने चैनल के चैनल के माध्यम से जहां तक मीडिया नहीं पहुंचती है वहां तक हम पहुंचने की कोशिश करेंगे और गरीबों की जो दबी हुई आवाज़ों को हम उठाने के अपने चैनल के माध्यम से उठाने की कोशिश हमेशा करते रहेंगे, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े, किसी भी हद तक जाना पड़े, हम गरीबों के लिए हमेशा लड़ते रहेंगे।
चलिए, आपको बता दें, अगर कोपागंज मऊ या कहीं पे भी आपको इनकी ज़रूरत है तो हम चाहेंगे आप कांटेक्ट नंबर हमारे दर्शकों को दे दीजिए, ताकि यूपी की जो खबरें बाई चांस और लोगों के पास आपका नंबर ना हो या नहीं पहुंच पाए तो आपको कांटेक्ट करें।
जी। आ, मैं आ, अपना नंबर बता देता हूँ। मेरा नंबर है तिरानवे छत्तीस अठहत्तर जीरो चार सौ सत्तर। आपकी कोई भी समस्या हो, अगर मीडिया के माध्यम से आप उस चीज़ को शेयर करवाना चाहते हैं, वीडियो बनवाना चाहते हैं, तो आप हमारे इस नंबर पे कॉल करके और अपनी समस्या बता सकते हैं। और आप एक कॉल करेंगे, हम आपके पास तुरंत आएंगे और आपकी समस्या का देखते हुए उस चीज़ पे वीडियो बनाएंगे। और चाहे वो सरकार के खिलाफ हो, किसी के खिलाफ हो, सच्चाई रहनी चाहिए और सच्चाई हम दिखाने की कोशिश हमेशा करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो प्लीज़ इनका नंबर आप ज़रूर डिस्प्ले में दिया गया है, इनके नंबर को आप ज़रूर सेव कर ले और ज़रूरत के समय आपकी आपके सेवा में हाजिर रहेंगे विजय कुमार राजभर। ये हमारा छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। तो मिलते किसी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।